उम्मीदों की कश्ती को डुबोया नहीं करते, मंजिल दूर हो तो रोया नहीं करते। रखते हैं जो दिल में उम्मीद कुछ पाने की, वो लोग जीवन में कुछ खोया नहीं करते। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 27 नवंबर और स्टार्ट करते हैं आज के सारे करंट अफेयर्स। और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करंट अफेयर्स वीडियोस मिलती रहे। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसके अलावा दोस्तों Unacademy पर भी पढ़ाता हूं तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लीजिए, उसमें online study point search करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया तो उस लिंक को भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं आप। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, प्रत्येक गवर्नमेंट एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है, किस दिन हर वर्ष संविधान दिवस मनाया जाता है? दोस्तों प्रतिवर्ष संविधान दिवस मनाया जाता है 26 नवंबर को, यानी ऑप्शन सी करेक्ट है। हर वर्ष 26 नवंबर को ये संविधान दिवस मनाया जाता है। आपको बता दें दोस्तों, संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में अपनाया गया था, ठीक है, लेकिन यह 26 जनवरी 1950 को प्रभावी हुआ था, ठीक है। तो याद रखना है कि अपनाया कब गया था, 26 नवंबर 1949 में, ठीक है, और जबकि यह प्रभावी कब हुआ था, 26 जनवरी 1950 को, ठीक है। 19 नवंबर 2015 को आपको बता दें कि भारत सरकार ने राजपत्र अधिसूचना की सहायता से 26 नवंबर को संविधान दिवस के रूप में घोषित किया, ठीक है। तो हर वर्ष संविधान दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 26 नवंबर को, ठीक है, ऑप्शन सी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। किस देश ने ऑस्ट्रेलिया में आयोजित सीनियर राष्ट्रमंडल फेंसिंग चैंपियनशिप में साबरे स्पर्धा में स्वर्ण पदक गोल्ड मेडल जीता है? तो जीता है इंडिया ने, ठीक है, ऑप्शन ए भारत। देखिए दोस्तों, भारत की भवानी देवी ने ऑस्ट्रेलिया में आयोजित सीनियर राष्ट्रमंडल फेंसिंग चैंपियनशिप में साबरे स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है। आपको बता दें कि उन्होंने फाइनल में इंग्लैंड की एमिली रॉक्स एमिली रॉक्स को हराया, ठीक है, इंग्लैंड में इंग्लैंड की एमिली रॉक्स को हराया है। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि भवानी देवी राष्ट्रमंडल फेंसिंग चैंपियनशिप में स्वर्ण जीतने वाली ये पहली भारतीय हैं। इससे पहले भवानी देवी ने आइसलैंड में टोरनोई सैटेलाइट फेंसिंग चैंपियनशिप में रजत पदक जीता था। तो किस देश ने ऑस्ट्रेलिया में आयोजित सीनियर राष्ट्रमंडल फेंसिंग चैंपियनशिप में साबरे स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है? जीता है इंडिया की भवानी देवी ने फाइनल में इंग्लैंड की एमिली रॉक्स को हराकर। तो ये कुछ फैक्ट आपको याद रखने हैं। क्वेश्चन थर्ड दोस्तों, उससे पहले आप हमारे वीडियो को लाइक जरूर कर दें दोस्तों, इस वीडियो को सपोर्ट करने के लिए यदि वीडियो आपको पसंद आया करे इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दें जो भी आपके दोस्त तैयारी कर रहे हैं। नवंबर दो हज़ार अठारह में आयोजित पहली भारत रूस सामरिक आर्थिक वार्ता कहाँ आयोजित की गई थी?
तो की गई थी सेंट पीटर्सबर्ग में, ठीक है, ऑप्शन डी। ठीक है दोस्तों, रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में पहली भारत रूस सामरिक आर्थिक वार्ता आयोजित की गई थी, ठीक है। सेंट पीटर्सबर्ग ये कहाँ है? रूस में है। देखिए दोस्तों, भारतीय पक्ष का नेतृत्व इसमें नीति आयोग उपाध्यक्ष जो है वर्तमान में राजीव कुमार ने किया था, जबकि रूसी प्रतिनिधिमंडल की अध्यक्षता किया था आर्थिक विकास मंत्री मैक्सिम ओरेस्किन ने, ठीक है। तो इसमें भारतीय पक्ष का नेतृत्व किसने किया? नीति आयोग के जो वर्तमान उपाध्यक्ष है राजीव कुमार, इन्होंने किया था। आपको पता है दोनों प्रतिभागी व्यापार, निवेश, प्रौद्योगिकी और उद्योग में द्विपक्षीय संबंधों के विकास पर ये चर्चा किए थे, ठीक है। तो भारत नवंबर दो अठारह में आयोजित भारत रूस सामरिक आर्थिक वार्ता कहाँ आयोजित की गई थी? तो की गई सेंट पीटर्सबर्ग, जो कि रूस में आता है। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है। क्वेश्चन फोर्थ है, अफ्रीका और एशिया के लिए क्षेत्रीय एकीकृत बहुखतरे चेतावनी प्रणाली ने किस चक्रवात को रेयरेस्ट ऑफ द रेयर चक्रवात घोषित किया है? तो ये घोषित किया तितली को, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, अफ्रीका और एशिया के लिए क्षेत्रीय एकीकृत बहुखतरे प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली ने चक्रवात तितली को रेयरेस्ट ऑफ द रेयर चक्रवात घोषित किया है। आपको बता दें तितली चक्रवात अक्टूबर 2018 में ओडिशा तट पर पहुंचा था। यह भूमिगत होने के बाद पुनरावृत्ति और अपनी विनाशकारी क्षमता को बनाए रखने जैसे लक्षणों के कारण रेयरेस्ट ऑफ द रेयर है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। तो अफ्रीका और एशिया के लिए क्षेत्रीय एकीकृत बहुखतरे चेतावनी प्रणाली ने किस चक्रवात को रेयरेस्ट ऑफ द रेयर चक्रवात घोषित किया है? तितली को। क्वेश्चन फिफ्थ दोस्तों, किसने Syed Modi international badminton championship में पुरुष एकल श्रेणी में गोल्ड मेडल जीता है, स्वर्ण पदक जीता है? समीर वर्मा, ठीक है, समीर वर्मा ने। देखिए बैडमिंटन खिलाड़ी समीर वर्मा ने Syed Modi international badminton championship जीती है। उन्होंने पुरुष एकल फाइनल में चीन के गुआंगजू लू को हराया, ठीक है, गुआंगजू लू को हराया है। तो ये आपको याद रखना है। आपको बता दें सात्विक रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की पुरुष युगल जोड़ी ने आपको बता दें कि महिला युगल खिलाड़ी अश्विनी पोनप्पा और सिक्की रेड्डी ने भी अपने संबंधित फाइनल में रजत पदक जीते थे, ठीक है। तो यहाँ याद रखना किसने Syed Modi international badminton championship में पुरुष एकल श्रेणी में गोल्ड मेडल जीता है, ये जीता है समीर वर्मा ने। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने नवंबर 2018 में कहाँ पर भगवान बुद्ध की 70 फीट लंबी प्रतिमा का अनावरण किया है? किया है राजगीर में, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए जो बिहार के सीएम है दोस्तों नीतीश कुमार ने, इन्होंने 25 नवंबर को नालंदा जिले के राजगीर में भगवान बुद्ध की 70 फीट ऊंची 70 फीट लंबी प्रतिमा का अनावरण किया है और यह देश में बुद्ध की दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा है, ठीक है। आपको बता दें कि घोड़ा कटोरा झील के बीच में 16 मीटर त्रिज्या के मूर्तिकला से ऊपर प्रतिमा स्थापित की गई है। यह गुलाबी सैंडस्टोन से बनी है, ठीक है, गुलाबी सैंडस्टोन से बनी है, ठीक है। तो बिहार के सीएम नीतीश कुमार ने नवंबर दो अठारह में कहाँ पर भगवान बुद्ध की 70 फीट लंबी प्रतिमा का अनावरण किया है? राजगीर में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन है, किस क्रिकेट टीम ने 2018 के लिए महिला विश्व ट्वेंटी ट्वेंटी खिताब जीता है? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जीत लिया ऑस्ट्रेलिया ने। ठीक है दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट टीम ने महिला विश्व टी ट्वेंटी खिताब जीत लिया है, वर्ल्ड कप महिला women's T twenty world cup. यह उनका चौथा विश्व टी ट्वेंटी खिताब था और फाइनल में उन्होंने इंग्लैंड को हराया था। आपको बता दें कि ऑस्ट्रेलिया की एशले गार्डनर को प्लेयर ऑफ द मैच नामित किया, ठीक है, एशले गार्डन को, एशले गार्डनर को प्लेयर ऑफ द मैच नामित किया गया, ऑस्ट्रेलिया के ही हैं। और ऑस्ट्रेलिया की ही एलिसा हेली को प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट नामित किया गया, ठीक है, एलिसा हेली को प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट और एशले गार्डनर को प्लेयर ऑफ द मैच. तो किस क्रिकेट टीम ने वर्ल्ड कप महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खिताब जीत लिया है? ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को हराकर जीत लिया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अट्ठाईस उनतीस नवंबर दो हज़ार अठारह को किस राज्य में मैत्री दिवस का आयोजन किया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों option A Andhra, option B Arunachal Pradesh, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश के तवांग में एक बहुसांस्कृतिक सामाजिक कार्यक्रम मैत्री दिवस का आयोजन किया जाएगा दोस्तों। इसका उद्देश्य क्या है? नागरिकों और भारतीय सेना के बीच मौजूद मैत्री की गहन भावनाओं का जश्न मनाना, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नाइन्थ दोस्तों, 26 नवंबर को राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाया जाता है। यह दिन भारत में दुग्ध क्रांति के लिए किसके योगदान के लिए जश्न के लिए मनाया जाता है ये? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये डॉक्टर वर्गीस कुरियन, ठीक है। 26 नवंबर को राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाया जाता है और आपको बता दें कि यह दिन भारत में दुग्ध क्रांति के लिए डॉक्टर वर्गीस कुरियन के योगदान का जश्न मनाता है, ठीक है। आपको बता दें कि डॉक्टर वर्गीस कुरियन ने दूध सहकारी अमूल के गठन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। आपको बता दें कि भारत में श्वेत क्रांति का जनक ये किसको कहा जाता है? वो डॉक्टर वर्गीस कुरियन को। तो ये याद रखिएगा, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है, सफेद क्रांति का जनक यानी श्वेत क्रांति के जनक किसको कहा जाता है भारत में? डॉक्टर वर्गीस कुरियन को, ठीक है। तो 26 नवंबर को राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाया जाता है। यह दिन भारत में दुग्ध क्रांति के किसके योगदान का जश्न मनाने के लिए मनाया जाता है? डॉक्टर वर्गीस कुरियन। दसवां क्वेश्चन दोस्तों, किसे सिनेमा में उनके जीवन काल में योगदान के लिए अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह की विशेष पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सलीम खान को, ठीक है। देखिए, पटकथा लेखक सलीम खान को सिनेमा में उनके योगदान के लिए ही अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह की विशेष पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। आपको बता दें कि 28 नवंबर को उनचासवें संस्करण के समापन समारोह में उन्हें सम्मान मिलेगा और उन्हें 10 लाख रुपए का नगद पुरस्कार, एक प्रमाण पत्र और शॉल प्रदान की जाएगी, ठीक है। तो आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है सलीम खान। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर।
मैंने क्वेश्चन पूछा था दोस्तों, किसे अपोलो टायर्स के नए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों सचिन तेंदुलकर, ठीक है, ऑप्शन सी सचिन तेंदुलकर था। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में लिखा था, ठीक है। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का क्वेश्चन क्या, आज का सवाल है, पर्वतीय चिकित्सा पर बारहवीं विश्व कांग्रेस किस देश में आयोजित की गई थी? ऑप्शन देखें, म्यांमार, भूटान, चीन, नेपाल। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यदि आप डेली करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस देखते हो तो आपके लिए क्वेश्चन बहुत ईजी है। यदि आपने कल का वीडियो नहीं देखा दोस्तों, जस्ट यहाँ पे एंड स्क्रीन में प्ले होगा, जरूर देख लें। साथ ही आप ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे, इस वीडियो को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत। और दोस्तों एक बात, मैंने कल एक वीडियो बनाई थी, वर्तमान में कौन क्या है, बिल्कुल फुल अपडेटेड लिस्ट है अभी पूरे 26 नवंबर तक की, 27 नवंबर तक की, जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, जरूर देख लीजिए, आपके आगामी सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों आप अपना ध्यान रखिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks a lot for watching, have a great day.